स्टार्ट। मुझे यह जानकर खुशी हुई है कि आंध्र प्रदेश सरकार शासन की तत्काल सूचना प्रदान करने के लिए ड्रोन प्रयोग करने की योजना बना रही है। उन्होंने कहा कि इसके सुरक्षा और पुलिस व्यवस्था, खनन, शहरी विकास, कृषि उत्पादकता वृद्धि, वन क्षेत्र के मापन, प्राकृतिक और अन्य आपदाओं की पहचान जैसे अनेक लाभ होंगे। यह अन्य राज्यों के लिए भी अनुकरणीय है। मुझे राज्य सरकार की चार परस्पर जुड़ी हुई परंतु विभिन्न परियोजनाओं को आंध्र प्रदेश के लोगों को समर्पित करने के लिए यहां आकर प्रसन्नता हुई है। ये हमारे देश की अग्रणी परियोजनाएं हैं। इनका लक्ष्य शासन और नागरिकों के जीवन के सुधार के लिए प्रौद्योगिकी का लाभ उठाना है। पैरा। प्रौद्योगिकी को सरकारी दायित्वों के साथ जोड़ना प्रशंसनीय है। हम एक ऐसी स्थिति की ओर बढ़ रहे हैं जहां प्रौद्योगिकी सरकार के लिए वैकल्पिक ही नहीं है, बल्कि यह कमोबेश आधुनिक शासन की ओर प्रेरित करती है। चौबीस घंटे जुड़े हुए विश्व में सरकारें और प्रशासन प्रतिक्रियावादी नहीं हो सकते। उन्हें ऑनलाइन, समयबद्ध और तत्पर रहना होगा। प्रौद्योगिकी ऐसा करने में सहायक है। मैं आंध्र प्रदेश के रियल टाइम गवर्नेंस सेंटर के बारे में जानने के लिए उत्सुक हूं, जिस पर मैं शीघ्र एक विवरण प्राप्त करूंगा। मुझे बताया गया है कि आंध्र प्रदेश सरकार का केंद्र एशिया में सबसे बड़ा है तथा वास्तव में नागरिकों को अनेक सेवाएं प्रदान करने वाला राज्य का साइबर स्पेस सचिवालय है। पैरा। यह सब केवल रुचि बढ़ाने वाला है। जब राज्य की राजधानी अमरावती पूरी तरह बन जाएगी तो इसके प्रौद्योगिक रूप सबसे अनुकूल शहर बनने की उम्मीद है। यदि यह ऐसा कर सका तो इसके भारत की अग्रणी टेक्नो नगरी बनने की आशा है।
जिस परियोजना मैं आज का उद्घाटन कर रहा हूं, वह अमरावती और नए आंध्र प्रदेश के निर्माण का प्रतिनिधित्व करती है। आंध्र की जनता और भारतवासियों को इसकी प्रतीक्षा है। कुल मिलाकर ये मुख्यमंत्री श्री चंद्रबाबू नायडू के उत्कृष्टता के लिए प्रयास हैं। मैं इन महत्वाकांक्षी परियोजनाओं के नियोजन और कार्यान्वयन दोनों के लिए मुख्यमंत्री के नेतृत्व वाली राज्य सरकार को बधाई देता हूं। राज्य प्रौद्योगिकी अपनाने में नवान्वेषक बनने की सुयोग्य प्रतिष्ठा पर खरा उतरा है। आंध्र प्रदेश फाइबर ग्रिड का लक्ष्य राज्य के घरों और व्यवसायों को उच्च गति से आंकड़ा संयोजन प्रदान करने का लक्ष्य है। यह मौजूदा बिजली के खंभों का फायदा उठाते हुए ऑप्टिकल फाइबर बिछाने के लिए हवाई मार्ग प्रयोग करेगा। इससे भूमिगत फाइबर बिछाने की जरूरत समाप्त हो जाएगी, जो खर्चीला और परेशानी बड़ा कार्य है। पैरा। मुझे बताया गया है कि आंध्र प्रदेश राज्य फाइबर नेट लिमिटेड ने जिसे इस परियोजना का नोडल एजेंसी बनाया है, दो हज़ार अठारह तक घरों को और व्यावसायिक संस्थाओं को ब्रॉडबैंड गति का वादा किया है। मुझे यह भी बताया गया है कि लगभग चौबीस हज़ार किलोमीटर की हवाई ऑप्टिकल फाइबर तार पहले ही तेरह जिलों में लगा दी गई है। घरों को केवल एक सौ उनचास रुपये मासिक में इंटरनेट, टेलीविजन चैनल, टेलीफोन और संबंधित सेवाएं प्रदान हो जाएंगी। यह अत्यंत प्रभावशाली है और इससे डिजिटल इंडिया की व्यापक रूपरेखा के दायरे में डिजिटल आंध्र प्रदेश के सपनों को साकार किया जा सकेगा। वास्तव में भारत सरकार की भारत नेट परियोजना भी प्रत्येक ग्राम पंचायत को ब्रॉडबैंड से जोड़ रही है। एक दशक पहले से ही डाटा और इंटरनेट पहुंच जैसी खर्चीली सुविधा को आज पानी, बिजली और खाना पकाने की गैस जैसी बुनियादी ज़रूरत के रूप में देखा जाने लगा है। हम एक प्लग एंड प्ले प्रणाली की ओर बढ़ रहे हैं, जिसमें ऐसे घर और कार्यालय होंगे जो पहले से ही ब्रॉडबैंड संयोजन वाले होंगे। आंध्र प्रदेश इस संभावना को साकार करने का प्रयास कर रहा है। वास्तव में इसने भविष्य को पहचान लिया है। पैरा। इंटरनेट तक पहुँच के अनेक लाभ हैं। आम नागरिक हमारी कल्पना से परे आंकड़ों तक पहुँच से लाभ प्राप्त कर रहे हैं। ग्रामीण इलाकों में किसान और छोटे उत्पादक सुदूर स्थानों के खरीदारों से संपर्क करने तथा अपने उत्पादों की असली कीमत पता करने के लिए इंटरनेट संयोजन का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार डिजिटल कक्षाओं और दूर चिकित्सा से हमारे लोग पुरानी बाधाओं को पार कर सकते हैं। वे ज्ञान का दायरा बढ़ा सकते हैं तथा दूर दराज के क्षेत्रों में स्वास्थ्य सुविधाएँ और निदान उपलब्ध करवा सकते हैं। इसीलिए डाटा संयोजन मानव सशक्तिकरण और सामाजिक बदलाव का माध्यम बन गया है। मैं आंध्र प्रदेश सरकार की क्लाउड आधारित वर्चुअल कक्षा प्रणाली की सराहना करता हूँ। इससे शहरी बच्चों को मिलने वाली भौतिक सुविधाओं से वंचित ग्रामीण इलाकों के प्रतिभावान बच्चों और समृद्ध बच्चों के बीच बराबरी आएगी। पैरा। कई दशक तक लोगों की सेवा करने के बावजूद सहकारी संस्थाएँ मानव विकास, विकास, शिक्षा व प्रशिक्षण की कमी तथा आधुनिकीकरण के अपर्याप्त संसाधनों जैसी अनेक चुनौतियों का सामना कर रही है। इसके लिए केंद्रित तथा सुविचारित समाधानों की आवश्यकता है। सहकारी आंदोलन की शक्ति इसकी सामूहिकता में है। वैयक्तिक सहकारी बैंकों और संस्थाओं को स्पर्धात्मक बनाने के लिए कुल मिलाकर इस क्षेत्र को सुदृढ़ बनाना होगा और प्रत्येक इकाई का इस मिलीजुली ताकत के द्वारा सहयोग किया जाना चाहिए। सहकारी संस्थाओं के अपने आपसी नेटवर्क को और अधिक मजबूत बनाने के तरीकों पर गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए। पैरा।
कृषि को सेवा देने वाली सहकारी संस्थाएं ग्रामीण क्षेत्रों में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इन्हें कृषि अर्थव्यवस्थाओं को उद्योगों और अन्य सेक्टरों के साथ जोड़ने के लिए अधिक मजबूती और सक्रियता से कार्य करना चाहिए। कृषकों की संस्था होने के कारण सहकारी संस्थाएं अपनी कृषि भूमि को अधिक उत्पादनकारी और सतत तरीके से संचालित करने के लिए जानकारी व प्रौद्योगिकियों को बाजार और ऋण सुविधाओं को प्राप्त करने की बेहतर स्थिति में रहती है। लघु और सीमांत कृषकों के मामले में उत्पादन बढ़ाकर लागत कम करने में ये विशेष रूप से उपयोगी होगी। पश्च और अग्र संयोजन स्थापित करने से ये बेहतर स्थिति में हो सकती है। स्टॉप।
Thank you. इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वीडियो को लाइक और डिसलाइक अवश्य करें। कोई सुझाव और प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स और क्लासमेट्स को शेयर करें।